Welcome to ITI teaching. आज हम जानेंगे मेजरमेंट एंड मेजरिंग टूल के लेक्चर नंबर फाइव में universal bevel and combination bevel के बारे में। हमने आपको पिछले लेक्चर में जो क्लियर किया था कैलिपर्स के बारे में, कैलिपर्स के बारे में आपने देखा होगा कि उसके द्वारा क्या करते हैं। हमने आपको बताया था कि किसी जाब की लंबाई, चौड़ाई, मोटाई और किसी गोल जाब का क्या करते हैं व्यास और किसी होल वाले जाब का क्या करते हैं अंदर का हम बोर साइज माप सकते हैं, वो भी इनडायरेक्ट मेजर में। तो ठीक उसी प्रकार क्या करते हैं, आज हमारा जो टॉपिक है वो है universal bevel and combination bevel के बारे में। इसमें क्या करते हैं, किसी भी जाब को एंगल में जब मेजर करना है तो इसको हम क्या करते हैं, इस इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल के द्वारा हम मेजर कर सकते हैं। तो क्या है ये यूनिवर्सल बेवल और इसके बारे में जानते हैं और कंबीनेशन बेवल के बारे में जानते हैं। तो दोनों के बारे में आपको हम एक एक करके बताएंगे और उसके बारे में उसके यूज क्या है वो भी बताएंगे। तो यूनिवर्सल बेवल है क्या, इसके बारे में जानते हैं। एक प्रकार का अप्रत्यक्ष यानी इनडायरेक्ट एंगुलर मेजरमेंट टूल है, जिसके द्वारा क्या करते हैं किसी जाब को एंगल में हम मेजर कर सकते हैं। इसमें दो भाग होते हैं, एक स्टॉक होता है और दूसरा ब्लेड होता है, और दोनों के भागों के बीच में क्या होता है, झिर्रियाँ यानी स्लाट कटे होते हैं और एक स्क्रू की सहायता से किसी हम एंगल में एडजस्ट करके हम क्या करते हैं, माप लेते हैं। इसका प्रयोग हम बेबल गियर को चेक करने के लिए करते हैं। तो चलिए आइए फिगर के माध्यम से आपको बताते हैं कि क्या इसके यूज हैं और कैसे कौन से इसके भाग हैं। जैसे आप लोग सपोर्ट दैट ये देख रहे हैं, ऊपर वाला जो भाग है ये ब्लेड है और नीचे वाला जो भाग है आप लोग देख रहे हैं ये स्टॉक है। तो स्टॉक का हमारा क्या कार्य है कि जब हम किसी जाब को मान लीजिए सपोर्ट दैट अगर हमको एंगल में मेजर करना है तो क्या करेंगे, स्टॉक वाले भाग को हम बेस पे रखेंगे और ब्लेड के द्वारा हम एंगल में मेजर करेंगे। जैसे किसी जाब का क्या करना है, स्क्वायरनेस भी चेक करना है तो कर सकते हैं। किसी जाब को टेंगुलर मेजरमेंट में करना है तो हम क्या करते हैं, जाब को हम मेजर कर सकते हैं। तो इसमें होता क्या है कि ये जो इसके भाग हैं आपको बता रहा है कि इसके बीच में जो झिर्रियाँ कटी होती हैं, आप लोग ये भाग जो देख रहे हैं ये बीच में झिर्रियाँ कटी होती हैं और यहाँ पे एक स्लाइडिंग स्क्रू होता है। इसके द्वारा क्या करते हैं, स्क्रू के द्वारा कस के हम एंगल को जिस हिसाब से ब्लेड को सेट कर लेते हैं और इसके ब्लेड में जो ये झिर्रियाँ कटी होती हैं ये यल आकार की ये झिर्रियाँ हैं। ये ये भी क्वेश्चन में पूछता है आपसे कई दफ़े एग्जाम में। और इसके जो ब्लेड हैं, ब्लेड जो होते हैं हमारे, ये 30 डिग्री से 45 डिग्री और 60 डिग्री तक कहीं कहीं पाए जाते हैं। तो इसके ब्लेड के जो एंगल में जो ये कटे होते हैं इतना उतना, इसका प्रयोग क्या करते हैं, बेवल गियर को चेक करने के लिए करते हैं। तो ये है आपका यूनिवर्सल बेवल। और बेवल के बारे में हम जानें तो दोनों भाग में हमने आपको बता भी दिया कि इसके कौन कौन से भाग हैं और कैसे यूज करते हैं। तो इतना क्लियर हो गया होगा आपको यूनिवर्सल बेवल। और आगे चलते हैं, आपको बताते हैं कंबीनेशन बेवल के बारे में क्या है। तो कंबीनेशन बेवल के बारे में हम जानते हैं। कंबीनेशन बेवल भी क्या है, एक प्रकार का वो भी यूनिवर्सल बेवल की तरह है। अंतर थोड़ा सा ये है इसमें कि ये क्या करता है, बहुमुखी औजार यानी कि मल्टीपल मेजरिंग टूल है। इसके द्वारा क्या करते हैं, जो हम साधारण यूनिवर्सल बेवल प्रोटेक्टर के द्वारा जब माप नहीं ले पाते हैं तो उसके द्वारा क्या करते हैं, हम कंबीनेशन बेवल का प्रयोग करते हैं। इसके द्वारा हम क्या करते हैं, किसी जाब को एक डिग्री के शुद्धता में माप ले सकते हैं। एक डिग्री के शुद्धता में हम माप ले सकते हैं। इसके भी भाग के बारे में जानते हैं और इसके चित्र के माध्यम से समझते हैं क्या क्या है। जैसे आप लोग आप देख रहे होंगे चित्र में कि ये वाला जो भाग है आपका ऊपर वाला, इसमें एक स्टॉक होता है और दो ब्लेड होते हैं, दो ब्लेड होते हैं। इसको क्या करते हैं कि एक स्क्रू के द्वारा, स्लाइडिंग स्क्रू के द्वारा हम कस के ब्लेड को एडजस्ट करके हम माप लेते हैं। ये नीचे वाला भी आपका क्या है, ब्लेड है, और बीच वाला भाग जो है स्टॉक है। स्टॉक को क्या करते हैं, रख के हम माप ले सकते हैं। इसके द्वारा क्या करते हैं, एक डिग्री की शुद्धता में हम माप लेते हैं। और ये ज़्यादातर क्या होता है, ये मास प्रोडक्शन में प्रयोग किया जाता है। मास प्रोडक्शन मतलब बहु उत्पादन में। आपको मैं क्लियर करना चाह रहा हूँ, जैसे कि होता क्या है कि आप किसी जॉब को अगर बना रहे हैं, किसी जॉब को बना रहे हैं, सपोज that मान लीजिए आपका इस एंगल को हमको बार बार मेजर करना है, ये वाला भाग को हमको क्या करना है, बार बार मेजर करना है, आ ये वाले भाग को क्या करना है, बार बार मेजर करना है, ये वाले भाग को बार बार मेजर करना है। तो ये इतना ज़्यादा एक्यूरेसी में नहीं होते हैं, बट इसके द्वारा क्या करते हैं, एक दफ़े इसको सेट कर दिया जाता है एंगल में, और उसी के अनुसार जो जो जाब बनता है उसमें क्या करते हैं, उस जाब के द्वारा हम क्या करते हैं, माप लेकर उस जाब को साइड कर देते हैं। और उस, उस जब माप लेते हैं तो माप के द्वारा क्या करते हैं, उस जाब को क्लियर करते हैं। यानी कि बहु उत्पादन में जैसे एक ही प्रकार के जो जहाँ जाब बनते हैं ज़्यादा, वहाँ पे ये कंबीनेशन बेवल का प्रयोग करते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बहु उत्पादन संख्या बढ़ जाती है, और इसके जो सेट करने के तरीके हैं वो क्या करते हैं, किसी प्रोटेक्टर यानी जो एंगुलर मेजरमेंट गेज है उसके द्वारा हम इसको सेट करते हैं। तो ये था आपका इनडायरेक्ट मेजरमेंट। इनडायरेक्ट और डायरेक्ट मेजरमेंट में हमने आपको क्लियर किया था कि डायरेक्ट मेजरिंग वो होता है कि जो खुद का अगर गेज या कोई भी इंस्ट्रूमेंट है उसके द्वारा जो हम माप लेते हैं वो तुरंत हमको पता चल जाता है, उसकी रीडिंग डायरेक्ट पढ़ ली जाती है। और इनडायरेक्ट में होता क्या है कि इनडायरेक्ट मेजर वो चीज़ है कि जिसके द्वारा हम उसका डायरेक्ट माप नहीं पढ़ सकते, उसके लिए हमें किसी और मेजरिंग टूल की ज़रूरत पड़ती है। तो ये चीज़ तो हमने क्लियर कर दिया था। और अब आपका एक छोटा सा टॉपिक था यूनिवर्सल बेवल और कंबीनेशन बेवल के बारे में, तो आपने समझ लिया होगा चित्र के माध्यम से उसके यूज क्या है, ये भी हमने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट टॉपिक में हम आपको बताएंगे marking tool and marking media के बारे में, तो उसके बारे में भी समझ लेते हैं डीपली में। हमने आपको आईटीआई का जो थ्योरी है उसको एक एक करके बेसिक थ्योरी के माध्यम से हम आपको लेक्चर के माध्यम से क्लियर करते जा रहे हैं, जिसमें काफ़ी आपको हेल्प मिल रही होगी। और एमसीक्यू क्वेश्चन भी आपको हम दे रहे हैं, जिससे आपका प्रिपरेशन, एग्जाम प्रिपरेशन भी अच्छा हो रहा है। तो देखिए, टेक्निकल का एक चीज़ फंडा होता है, बहुत से स्टूडेंटों ने कमेंट करके बताया कि सर टेक्निकल में हम जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तो एग्ज़ाम के दौरान होता क्या है, क्वेश्चन आता हुआ गलत हो जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि टेक्निकल का एक ही चीज़ फंडा है कि जब तक आपको बेस नहीं पता है, आप टेक्निकल के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कितना भी रटिएगा आप उस समय एग्जाम के दौरान नहीं बना पाएंगे। क्योंकि आप होता क्या है कि आप उस समय जब आपको बेस पता नहीं था, रटा हुआ क्वेश्चन टेक्निकल में आप एग्जाम में बीट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको पहले बेसिक थ्योरी पता होनी चाहिए और बेसिक थ्योरी के माध्यम से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ, जिसके द्वारा आप अपना थ्योरी को क्लियर कर सकते हैं और एमसीक्यू क्वेश्चन भी दे रहा हूं ताकि आप एग्जाम के लिए भी प्रिपरेशन हो सकते हैं। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। Thanks for watching.